आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में बताने वाले हैं आपको कक्षा 12वीं का कल जो पेपर होने वाला है आपका हिंदी का, वो पूरा पेपर, ठीक है। दोस्तों आज हम जो है कक्षा 10वीं का पेपर लेने गए थे, हम कक्षा 10वीं का वार्षिक परीक्षा का पेपर लेने गए थे और साथ ही ले आए हैं कक्षा 12वीं का हिंदी का पेपर, ठीक है। हम लेने गए थे कक्षा 10वीं का पेपर, ठीक है, जब वो पेपर होने थे, ठीक है, पेपर होने थे आज कक्षा 10वीं के, तो उसके साथ में हम जो है 12वीं के पेपर की पूरी फोटो खींच कर ले आए हैं, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले देख लीजिए ये पूरा पेपर है और हम जो है जो फोटो खींच कर लेकर आए हैं तो आपको दिखा देते हैं, देख लीजिए ये जो आपके 12वीं का जो है पूरा पेपर है, देख लीजिए पूरी फोटो जो है प्रश्न क्रमांक ये एक देख लीजिए, पूरी फोटो हम खींच कर ले आए हैं, ठीक है। और आज की वीडियो में पूरा पेपर हम जो है आपको बताने वाले हैं, सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बताने वाले हैं। ये देख लीजिए प्रश्न क्रमांक 23, ये देख लीजिए प्रश्न क्रमांक 23। तो वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, वीडियो को लाइक कर लेना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। कक्षा 12वीं के सभी पेपर इसी चैनल पर मिलेंगे, बिल्कुल रियल पेपर, ठीक है। आज की वीडियो में हम पूरा पेपर आपको बताएंगे कक्षा 12वीं, ठीक है, कक्षा 12वीं वार्षिक परीक्षा 2024, कक्षा 12वीं वार्षिक परीक्षा 2024, आपका विषय हिंदी का, विषय हिंदी का, विषय हिंदी का बिल्कुल 100% रियल पेपर, विषय हिंदी रियल पेपर 2024 वार्षिक परीक्षा, ठीक है, बिल्कुल 100% रियल पेपर, पूरे पेपर की फोटो हम खींच कर ले आए हैं। सबसे पहले देख लेते हैं टोटल प्रश्न। टोटल क्वेश्चन आपके जो है 23 रहेंगे, टोटल पेज आपके 6 रहेंगे, समय 3 घंटे का मिलेगा और पेपर आपका 80 नंबर का आएगा, ठीक है। तो ये देख लीजिए सेट बी है, सेट आपका कोई भी रहे, सेट आपका कोई भी रहे, ये सेट बी है तो आपका सेट कोई भी रहे, आपको बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी है। सभी सेटों में जो है प्रश्न सेम रहेंगे, कोई भी सेट हो, सेट ए हो, बी हो, सी हो या कोई भी हो, क्वेश्चन सभी सेम रहेंगे, बस क्रमांक बदल जाएंगे। मतलब कि आपका कोई प्रश्न 6 नंबर पर है तो वो 7 पर हो सकता है, 8 पर हो सकता है, ठीक है। हम वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते, वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर ये देख लीजिए आपका सीरियल नंबर है, ठीक है, ये आपका सीरियल नंबर है। अब आगे कि हम जो आपको प्रश्न क्रमांक प्रश्न दिखा देते हैं और सभी प्रश्नों के उत्तर बता देते हैं आपको, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कक्षा 12वीं के सभी विषय के पेपर आपको इसी चैनल पर मिल जाएंगे। सबसे पहले प्रश्न क्रमांक 1 है, प्रश्न क्रमांक 1 है, सही विकल्प चुनकर लिखिए, सही विकल्प चुनकर लिखिए। प्रश्न आपका 6 नंबर का है। पहला है उर्दू और फारसी की छंद शैली कहलाती है। उर्दू और फारसी की जो छंद शैली है वो रुबाई कहलाती है। उत्तर आपका रुबाई बा नंबर का हो जाएगा। कहानी का पहला तत्व होता है, कहानी का पहला तत्व होता है कथानक, कहानी का पहला तत्व होता है कथानक, ठीक है। आ नंबर का उत्तर सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद थर्ड नंबर का प्रश्न है, सिल्वर वेडिंग कहानी के नायक का नाम था। सिल्वर वेडिंग कहानी के नायक का नाम था यशोधा, यशोधर बाबू, ठीक है। आ नंबर का उत्तर सही हो जाएगा। फिर प्रश्न है भक्ति, भक, भक्तिन कहाँ की रहने वाली थी? भक्तिन कहाँ की रहने वाली थी? आपको बा नंबर का उत्तर लगा देना है घूसी, ठीक है। इसके बाद प्रश्न है आकाश में कौन उड़ रहे थे? तो आपको उत्तर लगा देना है बगुले, ठीक है। अब आगे का, आगे के प्रश्न देख लेते हैं, ठीक है। प्रश्न अब आपका है जो है छठवां नंबर का प्रश्न देख लेते हैं, ठीक है। ये देख लीजिए वीर गाथा काल की प्रसिद्ध रचना है, तो आपको उत्तर लगा देना है सा नंबर का पृथ्वीराज रासो, ठीक है। सा नंबर का उत्तर सही हो जाएगा। इसके बाद प्रश्न क्रमांक 2 है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ठीक है। प्रश्न एक है, प्रश्न 2 है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। 6 नंबर का प्रश्न है, ठीक है। कल का आपका बिल्कुल रियल पेपर है, कल कक्षा 12वीं के छात्रों को यही पेपर मिलेगा, यही पेपर आपको याद करके जाना है और कल आपको यही पेपर देखने को मिलेगा और आप जो है 80 नंबर में से 80 नंबर छाप के जाएंगे, ठीक है। अगर ये जो मेरी वीडियो जो भी स्टूडेंट देख रहे हैं उसके 80 में से 80 नंबर आने से कोई नहीं रोक सकता। पूरा पेपर हम बताएंगे इसी वीडियो में, सभी प्रश्नों के उत्तर हम इसी वीडियो में बताएंगे। आपके पास पूरा दिन है याद करने के लिए, पूरा पेपर आप रट लीजिए, पूरा पेपर रट लीजिए, क्योंकि यही पेपर कल आपको देखने को मिलेगा। और 80 नंबर में से 80 नंबर, 80 नंबर में से 80 नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता अब आपको, पेपर हम प्रोवाइड करवा रहे हैं, सभी प्रश्नों के उत्तर हम प्रोवाइड करवा रहे हैं। आपको हमें सपोर्ट करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, हमसे पढ़ के जाना है। आपको बारहवीं कक्षा में टॉप करने से कोई नहीं रोक सकता। हंड्रेड परसेंट रियल पेपर हम प्रोवाइड करवाते हैं आपको, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, जिन छंदों में मात्राओं की गणना की जाती है वे खालिस्तान छंद कहलाते हैं। मात्राओं की गणना मात्रिक छंद में की जाती है। दूसरा प्रश्न है, धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का खालिस्तान है, एक खालिस्तान है, तो आपको लगा देना है लोकोक्ति, ठीक है। फिर है, प्रश्न है तीसरा है, रवि पूर्व से निकलता है, ठीक है, का शुद्ध रूप खालिस्तान है, तो यहाँ पर रा वा में छुट्टी की मात्रा जो है ये राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद चौथा प्रश्न है, सांदल गेकर मास्टर खालिस्तान पढ़ाते थे, तो आपको उत्तर लगा देना है मराठी। इसके बाद पांचवा प्रश्न है, उन्नीस सौ बहत्तर में धर्मवीर भारती को भारत सरकार की ओर से खालिस्तान पुरस्कार मिला, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा पद्मश्री, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा क्या, पद्मश्री, ठीक है। इसके बाद ये जो है इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद छठवां प्रश्न है, खालिस्तान हिंदी साहित्य का सर्वोत्कृष्ट महाकाव्य है, तो उत्तर हो जाएगा रामचरितमानस। रामचरितमानस जो है हिंदी साहित्य का सर्वोत्कृष्ट महाकाव्य है, ठीक है। फिर इसके बाद प्रश्न है सही जोड़ी मिलाइए, प्रश्न है सही जोड़ी मिलाइए, जिसमें आपको स्तंभ आ और स्तंभ बा देखने को मिलेंगे। सात नंबर का प्रश्न है, ठीक है, तो सबसे पहले देख लें बिंब, ठीक है, तो बिंब का मिलेगी जो है दा नंबर से इमेज से, ठीक है। फिर कवित, तो कवित की मिलेगी ई नंबर से, ठीक है, चार चरण, ठीक है। फिर थर्ड है तो, तो जो तो है वो है निपात शब्द, ठीक है, कहानी का केंद्रीय बिंदु, तो चौथे का हो जाएगा ई नंबर से, चौथे का नंबर, चौथे का हो जाएगा ई नंबर से कथानक, ठीक है, चौथे का हो जाएगा कहानी का केंद्रीय बिंदु कथानक, ठीक है। पांचवे का, पांचवे में है वसंत पाटिल, तो इसका हो जाएगा सा नंबर से, ठीक है, शरीर से दुबला पतला, ठीक है। फिर इसके बाद जो है छठवां प्रश्न है, छठवां प्रश्न का हो जाएगा फा नंबर से, छठवें प्रश्न का हो जाएगा फा नंबर से, ठीक है, फा नंबर से हो जाएगा। और इसके बाद सातवां नंबर है दिन का पंथी, तो इसका हो जाएगा जल्दी जल्दी चलता, ठीक है, जल्दी जल्दी चलता है, ठीक है। तो इस प्रकार से सही जोड़ी हो जाएंगी, ठीक है। तो आपको इनको क्या कर लेना है, स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है, इन सभी प्रश्नों की स्क्रीनशॉट ले लेनी है, ठीक है। अब देख लेते हैं हम आगे के प्रश्न, ठीक है, प्रश्न क्रमांक चार, ठीक है, प्रश्न क्रमांक हम चार देख लेते हैं, प्रश्न क्रमांक चार, देखिए दोस्तों ये प्रश्न क्रमांक चार, ठीक है, प्रश्न क्रमांक चार, एक शब्द या वाक्य में उत्तर लिखिए। सात नंबर का प्रश्न है, ठीक है, तो देख लीजिए आप सभी प्रश्नों को, ठीक है। पहला है बिंब का शाब्दिक अर्थ है, दूसरा है सामान्यतया संक्षेपण मूल कथन का कौन सा भाग होता है, तीसरा है अनुच्छेद लिखने से पूर्व क्या कर लेना चाहिए, चौथा प्रश्न है किसी घटना, समस्या या मुद्दे की गहन छानबीन और विश्लेषण को क्या कहते हैं, पांचवा है सिंधु घाटी सभ्यता में कौन से फल उगाए जाते थे, छठवां प्रश्न है भक्ति भक्ति ने लेखिका को भोज, भोजन किस बर्तन में देती थी, और छठवां सातवां प्रश्न है तुलसीदास स्वयं को क्या कहलवाना पसंद करते थे, ठीक है। तो ये हो जाएगा चौथा प्रश्न। इन सभी के उत्तर आपको वीडियो के लास्ट में लिखित में मिल जाएंगे, तो आप देख लेना, ठीक है। फिर पांचवा प्रश्न है सत्यासत्य कथन लिखिए। पहला है माधुर्य गुण का संबंध चित्त की उत्तेजना वृत्ति से होता है। दूसरा प्रश्न है निरीक्षणों के लिए मुद्रित माध्यम बहुत उपयोगी होते हैं। तीसरा प्रश्न है मिस्र और सुमेर में चक्र चक्रमक और लकड़ी के उपकरण इस्तेमाल होते थे। फिर इसके बाद चौथा प्रश्न है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जाति प्रथा के समर्थक थे, ठीक है। पांचवा प्रश्न है द्विवेदी युग के प्रवर्तक महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, ठीक है। और छठवां प्रश्न है कवि ने हारकर बात को हारकर बात को कील की तरह ठोक दिया है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक छः आ जाता है, तो इससे जो है प्रश्न क्रमांक छः से जो है दो नंबर के प्रश्न शुरू हो जाते हैं। प्रश्न क्रमांक छः से जो है दो नंबर के प्रश्न शुरू हो जाते हैं। दो दो नंबर के प्रश्न और उनके उत्तर हम अगली वीडियो में देखेंगे, तो इसलिए आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि जैसे ही प्रश्न क्रमांक छः से हम वीडियो बनाएं तो आपको तुरंत मिल जाए। ठीक है, प्रश्न क्रमांक छः से लेकर हम जो है सभी प्रश्नों के उत्तर और पूरा पेपर आपको बताएंगे अगली वीडियो में, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर लें। ठीक है, ताकि जैसे ही हम वीडियो बनाएंगे आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही, चलते हैं, जय हिंद जय भारत।